हम सब की तरफ से मैं Padmabhushan Vidhushi Shanno Khurana जी से दो शब्द व कुछ पंक्तियां कहने का अनुरोध करती हूँ।
नमस्कार, मैं आभारी हूँ Tarana Art And Music संस्था के, जिन्होंने मुझे आज यहाँ आमंत्रित किया और आप सबके साथ बीच में आने का मुझे मौका मिला। कुछ रोज़ हुए जब मुझे मिलने के लिए ये बच्चे आए, नवनील और दीपमाला। मैं उन्हें पहले बार मिली थी, लेकिन उनको कौन लेके आए थे हमारे घर पे? पंडित विजय शंकर मिश्र, जो मैं पुराने मित्र हैं और जिनकी मैं बहुत इज्जत करती हूँ। और क्वेश्चन ही नहीं था कि मैं बात इनको ना कर सकूं क्योंकि पंडित जी साथ में थे। <laughs> बड़ा अच्छा लगता है मुझे देख के कि युवा पीढ़ी के कलाकार किस प्रकार, किस निष्ठा से, किस प्रेम से, किस लगन से हमारी कलाओं को आगे ले जाने की कोशिश करते हैं। चाहे गायन हो, नृत्य हो, आर्ट हो, कोई भी कला हो, एक जब कलाकार अपना ध्येय बना लेता है कि मुझे इसमें कुछ करना ही है और खूबसूरती की खोज करते ही रहना है, तभी जाके बात बनती है। और ये मुश्किल है, आसान नहीं है, ख़ासकर आज के दिन जब इतनी संस्थाएं हैं। पर फिर भी मैं देखती हूँ ये सब कलाकार, युवा पीढ़ी के कलाकार लगे हैं अपने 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 अपनी कलाओं में लगे हुए हैं और जिस प्रेम से, जिस लगन से और जिस निष्ठा से ये करते हैं, ये बहुत ही सराहनीय है, बहुत ही सराहनीय है। एक ज़माना था कि दिल्ली में कुछ हुआ ही नहीं करता था। जब हम दिल्ली आए तो सोचना पड़ता था कि शाम के वक्त क्या किया जाए। तब हम कुछ चार पांच महिलाएं मिल करके हम घरों में प्रोग्राम करते थे। और मुझे याद है बहुत अच्छी तरह से, पंडित रविशंकर जी जब दिल्ली में आए, वो रेडियो में थे, उन्होंने कहा शन्नो जी कुछ करिए, यहाँ पे तो कुछ होता ही नहीं है। अली अकबर जी आए, उन्होंने कहा कुछ करिए, यहाँ तो कुछ होता ही नहीं है। तो हम सब मिल के अपने घरों में प्रोग्राम करते थे और बाहर तो वही होते थे, टी टाइम बैंड और कॉकटेल बैंड, ये सून आफ्टर इंडिपेंडेंस ये सारी बात कर रही हूँ। और अब इतना कुछ होता है, इतना कुछ होता है कि एक शाम में <laughs> समझ ही नहीं आता कहाँ जाओ और कहाँ ना जाओ, और सब जगह जाना बहुत मुश्किल है। तो मैं बहुत ही मुबारकबाद आपको देती हूँ कि इस संस्था को चलाए हुए आपको आठ वर्ष या दस वर्ष हो गए और इतनी अच्छी तरह से इतनी तरक्की आपके संस्था ने की है और मेरी सब शुभकामनाएं आपके साथ हैं। मुझे लगता है कि ये बहुत ही आगे बढ़ेगा क्योंकि आपकी लगन और आपका जो संगीत के साथ और आपका कलाओं के साथ जो प्रेम है वो ज़रूर आपको और भी सफल बनाएगा। नमस्कार।